नमस्ते, आज का पाठ है मानवीय करुणा की दिव्य चमक। इसके लेखक हैं Sarveshwar dayal Saxena. यह संस्मरण विधा में लिखा, बहुत ही सरल भाषा में लिखा लेख है। संस्मरण स्मृतियों से बनता है। हमारी यादों के आधार पर ही हम संस्मरण लिखते हैं। स्मृतियों की विश्वसनीयता उसे महत्वपूर्ण बनाती है। जो भी हम लिख रहे हैं वो कितना सच है, यही उस लेख को महत्वपूर्ण बनाता है। फादर कामिल बुल्के पर लिखा लेखक का यह संस्मरण इस कसौटी पर खरा उतरता है। अपने को भारतीय कहने वाले फादर बुल्के जन्मे तो बेल्जियम में थे, बेल्जियम के रेम्स चैपल शहर में, जहां आप गिरजे और पादरियों, धर्मगुरुओं, संतों की भूमि देखते हैं। परंतु उन्होंने अपनी कर्म भूमि बनाया भारत को। भारत बुल्के एक संन्यासी थे, परंतु पारंपरिक अर्थों में नहीं। Sarveshwar dayal Saxena जी बताते हैं कि फादर बुल्के से उनका अंतरंग संबंध था, बहुत ही नज़दीकी संबंध रहा उनका, और इस ज-, इस संस्मरण में भी हमें उसकी एक झलक मिलती है जब ये बताते हैं कि अन्न, अ, देने के समय, अपने बच्चे को अन्न देने के समय उन्होंने उन्हें बुलाया था। लेखक का मानना है कि जब तक रामकथा है, इस विदेशी भारतीय साधु को याद किया जाएगा तथा उन्हें हिंदी भाषा और बोलियों के अगाध प्रेम का उदाहरण माना जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं पाठ मानवीय करुणा की चमक। तो पाठ शुरू करने से पहले मैं बता देती हूँ कि लेखक ने हमें इस पाठ में क्या-क्या बताया है। मुख्यतः एक तो शुरू में उन्होंने बता दिया कि उनकी मृत्यु कैसे हुई, फादर बुल्के की मृत्यु। फिर दूसरी बात वो उनके बता रहे हैं कि इलाहाबाद में जब वे थे तब किस तरह की गतिविधियाँ रहती थीं। फिर उसके बाद उन्होंने बताया कि, अ, वे बेल्जियम से यहाँ क्यों आए और किस तरह आए, उनके परिवार में कौन-कौन है, उनकी पढ़ाई कहाँ तक हुई, और फिर उन्होंने बताया कि किस तरह से फादर बुल्के सबको प्रभावित किया करते थे अपने मधुर स्वभाव से, अपने करुणामयी स्वभाव से, और लेखक के साथ उसके इतने क्लोज रिलेशन थे कि उनके घर के भी जो प्रोग्राम्स होते थे उसमें भी भाग लिया करते थे, और दुख में भी वो हमेशा साथ रहा करते थे, और उनकी बातें, उनके जो सांत्वना भरा भरे शब्द होते हैं वो बहुत ही शांति प्रदान किया करते थे। और अंत में उन्होंने बताया कि जब उनकी शव यात्रा निकली और उसके बाद उनको जब, आ, दफनाया गया तब कौन-कौन लोग मौ-, मौजूद थे और किस तरह उनको नम आँखों से विदाई दी गई, यह सारा कुछ इस पाठ में है। तो आइए शुरू करते हैं। फादर को जहरबाद से नहीं मरना चाहिए था। लेखक कह रहे हैं कि गैंग्रीन जहरबाद को कहते हैं, जिसमें इन्फेक्शन हो जाता है पूरे शरीर में और एक तरह से जहर ही है। तो वे कह रहे हैं कि इस तरह से नहीं मरना चाहिए क्योंकि इस तरह की बहुत ही कष्टदायक मौत थी ये। तो वे कह रहे हैं जिस इंसान की रगों में, जिसकी धमनियों में खून की जगह मधुरता थी, मीठापन था, मिठास भरा अमृत था, उस व्यक्ति को इस प्रकार की बीमारी ने क्यों मारा? वे कह रहे हैं कि इसका प्रश्न, ये जो प्रश्न है, इसका जवाब कौन देगा, किससे पूछें? क्योंकि ईश्वर की बात करें तो प्रभु की आस्था ही उस व्यक्ति का अस्तित्व थी। उस व्यक्ति ने ईश्वर के प्रति अपना जीवन समर्पित किया हुआ था। तो फिर किससे पूछें कि इस शरीर को जिसको उन्होंने ईश्वर के लिए समर्पित कर दिया था, ईश्वर की ही आराधना में लगा दिया था, उसको ऐसी यातना की परीक्षा उम्र की इस देहरी पर, यानी उम्र के इस पड़ाव पर आकर क्यों मिली? ऐसा वे प्रश्न पूछ रहे हैं। उन्हें ऐसा अच्छा नहीं लग रहा कि इतने अच्छे व्यक्ति की इतनी कष्टदायक मौत क्यों हुई। आगे वे बता रहे हैं, उनको याद आता है, उनकी छवि उनको याद आ रही है। एक लंबी पादरी के सफ़ेद चोगे से ढकी आकृति सामने है। गोरा रंग, सफ़ेद झाई मारती भूरी दाढ़ी, नीली आंखें, बाहें खोले गले लगाने को आतुर। इतनी ममता, जब भी वो मिलते थे तो गले से लगा लेते थे, आत्मीयता से भर जाते थे। इतनी ममता, इतना अपनत्व इस साधु में अपने हर एक प्रियजन के लिए उमड़ता था। जब भी लेखक ने उन्हें देखा तो हमेशा उन्हें प्रेम से भरा पाया। लेखक कहते हैं पैंतीस साल से वे इसके साक्षी थे, मतलब पैंतीस साल उन्हें जानते थे, पैंतीस साल से वो उन्हें देख रहे थे, उनका स्वभाव ऐसा ही था। फर्स्ट टाइम उन्होंने देखा, उन्होंने जब पहली बार मिले उनसे इलाहाबाद में तब भी, और जब दिल्ली आते थे बाद में तब भी। वे कह रहे हैं आज भी उन बाहों का दबाव अपनी छाती पर महसूस करता हूँ। मतलब वे अपने मन में आज भी जब भी उनको याद करते हैं तो उनके आलिंगन को, उनके स्पर्श को, उनके करुणामय भावों को वे अपने अंदर महसूस करते हैं। फादर को याद करना एक उदास शांत संगीत को सुनने जैसा है। जब भी फादर को याद करते हैं लेखक तो कहते हैं इतनी शांति हमें मिलती जैसे कोई शांत संगीत सुनने के बाद मिलती है। तो वे कह रहे हैं, और उदास किस लिए कहा? क्योंकि यह याद, उनकी याद हमें दुखी कर जाती है, क्योंकि हमें एहसास होता है कि वे अब हमारे बीच में नहीं हैं। उनको देखना करुणा के निर्मल जल में स्नान करने जैसा था। उनसे बात करना कर्म, कर्म के संकल्प से भरना था। तो वे कह रहे हैं कि जब भी उनको देखते थे तो ऐसा लगता था कि जैसे कि हम निर्मल हो गए, हमारा मन भी निर्मल हो गया है। उनके संपर्क में आते हमें ऐसा लगता था कि जैसे उनकी जो करुणा की दिव्य चमक है वो हम पर पड़ रही है और हमें भी शुद्ध कर रही है, हमारे मन को, हमारे जो विचार हैं उनको भी निर्मल कर देती है। उनसे बात करना कर्म के संकल्प में, वे इतने कर्मठ थे और इतने दृढ़ निश्चयी थे कि जब हम उनसे बात करते तो उनसे ऐसे प्रभावित होते थे कि हम भी कर्म करें, और ऐसा हमारे मन में संकल्प हो जाता था कि हम भी कर्मठ बने उनके जैसे। मुझे परिमल की वे दिन याद आते थे। परिमल उन दिनों, लेखक ने जब ये लिखा है तो उन दिनों बताते हैं कि जब कुछ लोगों ने, कुछ युवकों ने ऐसा एक ग्रुप बना लिया था, समूह बना लिया था, जिसमें वे साहित्य संबंधी विचार विमर्श किया करते थे। तब फादर बुल्के भी उसमें आते थे और जब ऐसा कोई एक एक सी रुचि का ग्रुप बन जाता है, समूह बन जाता है, तो सब परिवार की तरह रहते हैं और वही इनके साथ भी था। और उसमें बड़े थे फादर बुल्के। हमारे हंसी मजाक में ऐसा नहीं कि बड़े की तरह वे एक दूरी बना के रखते थे, वे जब हंसी मजाक करते थे तो फादर बुल्के भी उनके साथ हंसी मजाक करते थे। हमारी जो गोष्ठियाँ थीं, जो ग्रुप में उनके डिस्कशंस होते थे, उनमें गंभीर बहस भी करते थे, वो बराबर भाग लेते थे, जो सीरियस बातें होती थी उनमें भी। और हमारी रचनाओं पर जो हम लिखते थे तो उन पर अपनी राय भी देते थे, उनको पढ़कर अपने सुझाव भी देते थे। हमारे घरों के किसी भी उत्सव, कोई भी हमारे घरों में फंक्शन होता था, उत्सव होता था, कोई संस्कार होते थे, उनमें भी जो सेरेमनीज होते थे, रिचुअल फंक्शंस भी होते थे, उनमें भी वे बड़े भाई की तरह और पुरोहित जैसे खड़े हों ऐसे वहाँ पे मौजूद रहते थे और हमें अपने आशीर्वाद से भर देते थे। लेखक को एक घटना याद आती है जब उन्होंने अपने बच्चे को अन्न देने के लिए, अन्न पहली बार जब बच्चे को खिलाते हैं तो पूरा एक सेरेमनी होती है, तो कह रहे हैं कि उस सेरेमनी में इन्होंने फादर को बुलाया था और फादर के हाथ से अपने बच्चे को अन्न का पहला दाना दिलवाया था। तो वे कह रहे हैं कि उस समय फादर की नीली आंखों की जो चमक थी, उसमें जो तैरता वात्सल्य था, वात्सल्य की जो भावना थी, ऐसा लगा उसको देखकर जैसे हम देवदार की छाया में खड़े हों। कोई ऊंचा पेड़ है, देवदार के पेड़ तो बहुत ऊंचे ऊंचे होते हैं, घने होते हैं, ऐसा लगता है जैसे कि उसकी छाया में खड़े हों। वही शीतलता और वही शांति का अनुभव हमें उनकी उपस्थिति में होता था, ऐसा भी कह रहे हैं। उनकी आंखों की चमक हमें ऐसा एहसास देती है। कहाँ से शुरू करें? आप बता रहे हैं कि उनका परिचय कहाँ से हुआ या उनके बारे में बताना चाह रहे हैं, तो कह रहे हैं कहाँ से फिर शुरू करते हैं। इलाहाबाद की सड़कों पर फादर की साइकिल चलती दिख रही है, यादें कर रहे हैं, याद कर रहे हैं पिछली बातें। वह हमारे पास आकर रुकती है, मुस्कुराते हुए उतरते हैं, देखिए देखिए मैंने उसे पढ़ लिया और मैं कहना चाहता हूँ, कोई किताब उन्होंने पढ़ ली और उसके बारे में हमें बताना चाहते हैं। उनको कभी गुस्से में नहीं देखा, हमेशा थोड़ा कभी एक्साइटमेंट में तो देखा, जैसे अभी कोई किताब पढ़ ली और वो बताना चाहते हैं, वो एक्साइटमेंट देखा, वो आवेश देखा, परंतु उन्हें कभी गुस्से में नहीं देखा। और ममता तथा प्यार में हमेशा छलकता हुआ पाया, हमेशा प्यार में, हमेशा उनकी बातों से प्यार झलकता था। उन्हें देखकर ऐसा लगता था जैसे कि बेल्जियम में इंजीनियर के इंजीनियरिंग जब वो आखिरी साल पढ़ रहे थे, उसी समय उन्होंने संन्यास का संन्यास लेने का निश्चय किया, फादर बनने का निश्चय किया। तो ये सोच रहे हैं आखिर ऐसा विचार उनके मन में कैसे आया होगा, क्योंकि उनके पिता एक बिजनेसमैन थे, खाते पीते अच्छे घर के लोग थे वे, और उनके दो भाई थे, एक बहन थी, माता भी थी और पिताजी भी थे। इतना भरा पूरा परिवार में कैसे दुनियादारी छोड़ के उन्हें संन्यासी बनने की इच्छा जागी। लेखक ने एक बार उनसे पूछा, आपको अपने देश की याद आती है? तब फादर बुल्के ने कहा, मेरा देश तो अब भारत है। नहीं नहीं, मैं अपनी आपको आपकी जन्मभूमि के बारे में पूछ रहा हूँ। तो वे कहते हैं, हाँ आती है, बहुत सुंदर है मेरी जन्मभूमि, रेम्स चैपल। घर में किसी की याद? माँ की याद आती है, बहुत याद आती है, ऐसा फादर बुल्के ने कहा। उन्हें माँ की याद आती थी और फिर अक्सर माँ की स्मृति में डूबे जाते देखा। और उनकी माँ की जो चिट्ठियाँ आती थीं उनको वे अपने क्लोज फ्रेंड डॉक्टर रघुवंश उनको दिखाया करते थे। पिता और भाइयों के प्रति उनका बहुत अधिक अफेक्शन यानी लगाव नहीं था। पिता व्यवसायी थे, बिजनेसमैन थे, एक भाई वहीं पादरी हो गया था वहीं बेल्जियम में, और एक भाई काम करता है, उसका परिवार है, उसने शादी की, क्योंकि फादर जो होते हैं वो शादी नहीं करते, जो प्रीस्ट होते हैं क्रिश्चियंस के। बहन सख्त और ज़िद्दी थी और बहुत देर बाद उसने शादी की। फादर को उसकी शादी की चिंता में अक्सर देखा गया था। तो वे बता रहे हैं कि भारत में बस जाने के बाद दो या तीन बार ही वे बेल्जियम गए होंगे अपने परिवार से मिलने। फिर एक बार उन्होंने कहा कि मैं तो संन्यासी हूँ, लेकिन मैं तो संन्यासी हूँ। तब उन्होंने इनसे पूछा कि आप सब कुछ छोड़कर चले क्यों आए? उनका जवाब था, ईश्वर की इच्छा थी, प्रभु की इच्छा थी। और बालकों की सी सरलता से मुस्कुराकर कहा, माँ ने बचपन में ही कह दिया था कि ये लड़का तो हाथ से गया। मतलब माँ समझ गई थी कि ये लड़का कोई सामान्य बालक नहीं है, ये कुछ अलग ही लड़का है और कुछ अलग ही लीक से हटके करेगा। सचमुच इंजीनियरिंग के अंतिम वर्ष की पढ़ाई छोड़ फादर बुल्के संन्यासी होने जब धर्मगुरु के पास गए तो उन्होंने उनसे कहा कि मैं संन्यास लेना चाहता हूँ, लेकिन एक शर्त है। तो उस समय ये था कि एक शर्त वो अपनी कंडीशन रख सकते थे, जो भी संन्यास ले रहा है उनकी कोई एक शर्त मानी जा सकती थी। तो उन्होंने कहा मैं भारत जाऊंगा। भारत जाने की बात क्यों उठी? यह सवाल जब पूछा फादर बुल्के से तो उन्होंने कहा नहीं जानता, बस मन में यही था। उनकी शर्त मान ली गई और उन्हें मिशनरी के साथ यहाँ भारत भेज दिया गया। जिसेट संघ में दो साल पादरियों के बीच उन्होंने धर्माचार की पढ़ाई की। फिर नौ से दस साल उन्होंने दार्जिलिंग में पढ़े, पढ़ाई की। कोलकाता से बीए किया, फिर इलाहाबाद से एमए किया। उन दिनों डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा हिंदी विभाग के अध्यक्ष थे इलाहाबाद में। शोध प्रबंध प्रयाग विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग में रहकर 1950 में उन्होंने पूरा किया। और शोध ग्रंथ क्या था? राम कथा उत्पत्ति और विकास।
परिमल में उसके अध्याय पढ़े गए। वो जो गोष्ठी वो लोग क्या करते थे, ग्रुप था परिमल, उन्होंने उसके अध्याय भी पढ़े। फादर ने माता लिंग के प्रसिद्ध नाटक ब्लू बर्ड का नील पंछी के नाम से हिंदी में अनुवाद किया। बाद में वह सेंट जेवियर्स कॉलेज रांची में हिंदी और संस्कृत विभाग के विभाग अध्यक्ष यानी हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हो गए। बताइए, एक विदेशी आके हिंदी और संस्कृत के विभाग का अध्यक्ष हो गया, इतनी उनकी योग्यता हो गई। और यहीं उन्होंने अपना प्रसिद्ध अंग्रेजी हिंदी कोश यानी डिक्शनरी तैयार की और बाइबल का हिंदी अनुवाद भी किया। उसके बाद वे बीमार पड़ गए, पटना आ गए। उसके बाद वे दिल्ली आए और चले गए। सैंतालीस वर्ष देश में रहकर, तिहत्तर वर्ष की जिंदगी जीकर वे मृत्यु को प्राप्त हुए। फादर बुल्के संकल्प से संन्यासी थे। परंपरागत संन्यासी क्या होता है? जो दीन दुनिया से कोई मतलब ना रखे, जिसका किसी से कोई मोह ना हो, दुनियादारी से कोई वास्ता ना हो, सबसे संबंध तोड़ के सिर्फ ईश्वर की साधना में लगा रहे। परंतु फादर बुल्के ऐसे संन्यासी ना हो के संकल्प से संन्यासी थे और मन से संन्यासी नहीं थे, ऐसा कभी-कभी लगता है, क्योंकि जिस किसी से एक बार वे संबंध बना लेते थे, रिश्ता बना लेते थे, उससे हमेशा बनाए रखते थे, तोड़ते नहीं थे। अब उसका एग्जाम्पल बता रहे हैं, उदाहरण बता रहे हैं कि दसियों साल मिलने के बाद भी उसकी गंध महसूस होती थी। जब भी वे दिल्ली आते तो लेखक से ज़रूर मिलते, खोज कर, समय निकाल कर, गर्मी हो, सर्दी हो, बरसात हो, झेल कर मिलते, चाहे दो मिनट के लिए ही सही। ऐसा कौन संन्यासी करता है? उनकी चिंता हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में देखनी थी। अब हिंदी प्रेम के बारे में बता रहे हैं कि हमेशा उनकी चिंता रहती थी कि हिंदी को राष्ट्रभाषा क्यों नहीं बनाया जा रहा, और वे हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में देखने के इच्छुक थे। और जहाँ भी उनको मंच मिलता था, हर स्टेज से, हर मंच से इसकी तकलीफ बयान करते और हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने के लिए वो तर्क देते थे, ऐसे ऐसे लॉजिक दिया करते थे जिनको काटा नहीं जा सकता, अकाट्य तर्क दिया करते थे। बस इसी एक सवाल पर उन्हें झुंझलाते अक्सर देखा गया था कि हिंदी को राष्ट्रभाषा क्यों नहीं बनाया जा रहा और हिंदी को लोग, हिंदी के ही लोग उसे उपेक्षा, उपेक्षित कर रहे हैं, उसे उपेक्षा की दृष्टि से देख रहे हैं। हिंदी वालों द्वारा ही हिंदी की उपेक्षा पर उन्हें दुख करते पाया। अब आगे बता रहे हैं कि जिस किसी से वे संबंध रखते थे, जिससे भी रिश्ता बनाते थे, उससे उसके घर परिवार के बारे में हमेशा पूछते थे, जब भी मिलते थे, चाहे दो मिनट के लिए मिले, उनकी अपनी व्यक्तिगत दुख तकलीफ के बारे में पूछते थे। यह उनका स्वभाव था। बड़े से बड़े दुख में उनके मुख से जो सांत्वना, जो तसल्ली देने वाले जो शब्द निकलते थे, वे जादू भरे होते थे। और ऐसा लगता था उन शब्दों को सुन के जैसे कोई ये जो रोशनी है, ऐसी रोशनी आ रही है जैसे गहरी तपस्या से जन्मी रोशनी हो। मीन्स ऐसा लगता था कि जैसे अथाह शांति का सागर है जिसमें हमने डुबकी लगाई है, क्योंकि जो संन्यासी होते हैं, जो तपस्या करके जो गहरी शांति प्राप्त होती है, उनके शब्दों से कुछ ऐसी ही शांति मिला करती थी। उन्हें अब अपनी पत्नी और पुत्र की मृत्यु भी याद आ रही है लेखक को, कि जब उनकी पत्नी और पुत्र की मृत्यु हो गई थी तब फादर ने उनसे कहा था कि हर मौत दिखाती है जीवन को नई राह, और उनके शब्दों से विरल शांति झरती हुई महसूस हुई थी लेखक को। तो यह भी याद कर रहे हैं। आज वह नहीं है। अब लेखक कह रहे हैं कि उनकी मृत्यु हो चुकी है, आज वह हमारे बीच में नहीं है। दिल्ली में रहे और बीमार रहे, वहीं एडमिट हुए, एम्स में उनकी डेथ हुई है और पता ही नहीं चला। बाहें खोलकर इस बार उन्होंने गले नहीं लगाया, नहीं तो जब भी मिलते थे पहले गले लगाते थे प्यार से। और जब आज उन्हें देखा लेखक ने तो उनकी मृत देह को देखा। वे बाहें जो हमेशा उनको गले लगाती थी, आज दोनों हाथों की सूजी उंगलियों को उलझाए ताबूत में जिस्म पर, उनके शरीर पर पड़ी हुई हैं। जो शांति बरसती थी वह चेहरे पर आज थमी हुई है। तरलता जम गई थी। जो वात्सल्य रस उमड़ता था उनके चेहरे से, आज वह जम गया प्रतीत होता है। वह 18 अगस्त 1982 की सुबह 10 बजे का समय था जब दिल्ली में कश्मीरी गेट से निकलसन कब्रगाह में उनका ताबूत एक छोटी सी नीली गाड़ी में से उतारा गया। कुछ पादरी, रघुवंश जी का बेटा जो उनके क्लोज फ्रेंड थे डॉक्टर रघुवंश, और उनके परिजन राजेश्वर सिंह उसे उतार रहे थे। फिर उसे उठाकर एक लंबी संकरी, संकरी मीन्स नैरो, उदास पेड़ों की घनी छां वाली सड़क से कब्रगाह के आखिरी कॉर्नर, आखिरी छोर तक ले जाया गया। उदास पेड़ क्यों कहा है? लेखक को लग रहा है जैसे कि फादर की मृत्यु पर ना केवल वे लोग बल्कि प्रकृति भी उदास है, ये पेड़ भी दुखी हैं। और आगे कह रहे हैं कि जहां धरती की गोद में सुलाने के लिए कब्र अवाक मुंह खोले लेटी थी, यानी धरती भी अब उन्हें अपने भीतर लेने के लिए तैयार थी। ऊपर करील की घनी छां थी, करील कांटेदार पेड़ होता है, और चारों ओर कब्रें, कब्रिस्तान था। तेज धूप के वृत्त, तेज धूप फैली हुई थी।
जैनेन्द्र कुमार, आगे जितने नाम हैं वे साहित्यकार हैं, जैनेन्द्र कुमार, विजेंद्र स्नातक, अजीत कुमार, डॉक्टर निर्मला जैन और मसीही समुदाय के लोग, जो क्रिश्चियन कम्युनिटी के जो लोग थे, पादरीगण जो प्रीस्ट लोग थे, उनके, उनका ग्रुप, उनके बीच में गैरिक वसन पहने, जो गैरिक कपड़े पहने, इलाहाबाद के प्रसिद्ध विज्ञान शिक्षक डॉक्टर सत्यप्रकाश भी वहाँ थे। डॉक्टर रघुवंश भी, जो अकेले उस संकरी सड़क की ठंडी उदासी में बहुत पहले से खामोश, दुख की किन्हीं अपरिचित आहटों से दबे हुए थे। मीन्स सभी बहुत दुखी थे। सिमट आए थे कब्र के चारों ओर। फादर की देह पहले कब्र के ऊपर लिटाई गई। मसीही विधि से, यानी क्रिश्चियन जो मेथड होते हैं अंतिम संस्कार के, वो किए गए और उनका अंतिम संस्कार शुरू हुआ। रांची के फादर पास्कल तोयना के द्वारा ये सारी विधियां की गईं। उन्होंने हिंदी में मसीही विधि से, यानी क्रिश्चियन मेथड से प्रार्थना की और फिर सेंट जेवियर्स के रेक्टर फादर पास्कल ने उनके जीवन और कर्म पर श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए कहा कि फादर बुल्के अब धरती में जा रहे हैं, यानी उनको दफनाया जा रहा है, इस धरती से ऐसे और रत्न पैदा हों। मतलब उनका जो व्यक्तित्व है इतना प्रभावशाली था और इतना महान था कि ऐसे व्यक्ति इस धरती पर जन्म लेते रहें और भी ऐसे लोग हों जिनकी करुणा, जिनका प्यार युगों युगों तक याद किया जाए, तो ऐसे लोग और भी पैदा हों इस धरती से, ऐसा उन्होंने कहा। डॉक्टर सत्यप्रकाश ने भी अपनी श्रद्धांजलि में उनके अनुकरणीय जीवन को नमन किया। जो उनका जीवन है, जो सादगी भरा, प्रेम भरा जो जीवन है, उसका अनुकरण करने के योग्य उस जीवन को बताते हुए उन्होंने उनको नमन किया, श्रद्धांजलि अर्पित की। फिर कब्र में देह को उतार दिया गया, जो बॉडी थी, डेड बॉडी, उसको दफना दिया गया। आगे लेखक कहते हैं कि मैं नहीं जानता इस सन्यासी ने कभी सोचा था या नहीं कि उनकी मृत्यु पर कोई रोएगा, लेकिन उस क्षण जब उनको दफनाया जा रहा था तो रोने वालों की कमी नहीं थी। जितने भी लोग थे उन सब की आंखें नम थीं, उन सब की आंखों से आंसू बह रहे थे। कितने लोग थे, कौन-कौन लोग थे, इसको लिखना बेकार है, फजूल है। बहुत लोग थे, बहुत से लोग थे। नम आंखों को गिनना स्याही फैलाना है, स्याही फैलाना स्याही बर्बाद करना है, स्याही की बर्बादी है। उन सब के नाम यहाँ लिखना, क्योंकि इतने अधिक लोग थे जो उनकी याद में उस समय उनकी स्मृति में रो रहे थे, उनको श्रद्धांजलि प्रकट करते हुए रो रहे थे, जिनकी आंखें नम थीं, दुखी थे, उनके सबके नाम लिखना यहाँ स्याही बर्बाद करने जैसा है। इसीलिए उन्होंने ऐसा लिखा कि नम आँखों को गिनना स्याही फैलाना है।
इस तरह हमारे बीच से वह चला गया जो हम में से सबसे अधिक छायादार फल फूल गंध से भरा था और सबसे अलग था। ऐसा व्यक्ति जो उनके बीच में रहा और आज नहीं है, उसका व्यक्तित्व सबसे ऊंचा है, सबसे हटकर है, सबसे अलग है, सबसे ऊंचाई पर मानवीय करुणा की दिव्य चमक में ऐसा व्यक्ति जिसकी करुणा की दिव्य चमक दूर दूर तक लोगों को रोशन करती रहेगी और अपनत्व की, वात्सल्य की गर्माहट देती रहेगी, ऐसी चमक में लहलहाता खड़ा था, जिसकी स्मृति हम सबके मन में जो उनके निकट थे, किसी यज्ञ की पवित्र आग की आँच की तरह, यज्ञ की पवित्र आग सारे वातावरण को शुद्ध कर देती है, उसी प्रकार इनकी स्मृति, फादर की स्मृति लेखक कहते हैं, उन सभी के लिए एक उस आग, पवित्र आग की तरह है जिसमें वातावरण शुद्ध हो जाता है। इसी तरह से हमारे मन, हमारे मन के विचार सब शुद्ध हो जाते हैं उनकी स्मृति करते ही, और यह आँच, उसकी गर्माहट आजीवन बनी रहेगी। मैं उस पवित्र ज्योति की याद में श्रद्धानत हूँ। वे कह रहे हैं कि वह पवित्र ज्योति जो यज्ञ की ज्योति के समान पवित्र है, उस व्यक्तित्व को, उस व्यक्ति को, फादर बुल्के को वो आज याद कर रहे हैं और उनकी याद में श्रद्धा से सिर झुकाए अपनी श्रद्धांजलि प्रकट कर रहे हैं। श्रद्धानत हूँ, श्रद्धा से सिर झुकाए हूँ। तो यह था पाठ का सरलार्थ। आशा है आपको समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।